सिर्फ टू टू थ्री मिनट्स की वीडियो बना रहा हूँ और दो से तीन मिनट इस वीडियो के अंदर स्पेंड करो, आपको कुछ ना कुछ वैल्यू दे के जाएगी वीडियो ये, और आपका सी ए नवंबर 2023 का एग्जाम्स क्रैक कर जाएगी। मैं डेफिनेटली आपको बता रहा हूँ, आप टी वाई के करो, टी वाई के करो जो मैंने टाइटल में लिखा है। अब ये कहोगे सर बताओ तो सर कि क्या है ये टी वाई के। नवंबर 2023 के एग्जाम्स में आप फेल क्यों होते हो उसका सबसे बड़ा रीज़न बता रहा हूँ। स्टडी मटेरियल के टी वाई के करो। T Y K that means test your knowledge. उसमें सारे कंसेप्ट आपके कवर हो रहे हैं। आपको मैंने इसको एनालाइज किया है, मैंने इतना एनालाइज किया है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो फालतू के क्वेश्चंस करके बैठ जाते हैं, वो अपनी टी वाई के नहीं करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं सभी स्टूडेंट से कह रहा हूँ, चाहे वो आप इंटरमीडिएट हो, चाहे आपके फाइनल के एग्जाम्स है, चाहे आपके फाउंडेशन के एग्जाम्स हैं, टी वाई के करो। अभी ट्वेंटी डेज फिर मतलब फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज जो भी आपके पास टाइम रह गया उसमें टी वाई के करो, आपका सारा का सारा सेल्फ असेसमेंट हो जाएगा। आपने कितना प्रिपरेशन किया है उसमें सारी चीज़ें आ जाएंगी, मैं लिख के दे रहा हूँ, और क्वेश्चन भी एज it is निकल के आता है वहाँ से, पता है तुमको। तो T Y K is very important in last ten to twelve days जो भी आपके पास रह गए हैं, मेरी बात मान लो, टी वाई के करो, that is test your knowledge. और उसमें सबसे बड़ी चीज़ मैं बताता हूँ, आई सी आई अपनी स्टडी मटेरियल के फर्स्ट पेज पे लिखता है, आप देखोगे तो उसमें लिखा है icai ने कि अंडरस्टैंडिंग the concept first, आप सबसे पहले कंसेप्ट को अंडरस्टैंड करो और उसके बाद आप टी वाई के करो। Because ICAI her chapter के बाद जो भी आप स्टडी मटेरियल का एक चैप्टर्स का वो भी कंसेप्ट है वो पूरा कर लेते हो, उसके बाद आपको ICAI T Y के देती है, that is test your knowledge. उससे क्या होता है, उससे बहुत कुछ होती है बॉस, क्योंकि आपका पूरा चैप्टर उस टी वाई के से रिवाइज हो जाता है।